तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करूंगा 2011 में आई एक अमेरिकन सुपरनैचुरल हॉरर मूवी को, जिसको डायरेक्ट किया और लिखा है टी वेस्ट ने। इनफैक्ट एडिट भी उन्होंने ही किया है। इस मूवी का नाम है द इनकीपर्स। काफी बढ़िया मूवी है और जहां पर टी वेस्ट का नाम आ गया तो मूवी तो बढ़िया होनी ही है। इस मूवी के अंदर हम एक हॉन्टेड इन को देख पाएंगे जो कि काफी भयानक है और यहाँ पर काफी सारे हिडन मीनिंग्स भी हैं, जिसके बारे में मैंने एंड में बात करी है। तीन तीन थियोरीज यहाँ पर हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत में हम एक लड़की को देख पाते हैं जिसका नाम क्लेयर है। उसको हम एक होटल में जाता हुआ नोटिस करते हैं, जिस होटल का नाम द यांकी पेडलर इन था, जिसके एंट्री गेट पर लिखा हुआ था आउट ऑफ बिजनेस। दरअसल इनफ कस्टमर्स के ना आने की वजह से वो होटल बंद होने वाला था। अब जैसे ही क्लेयर होटल में एंटर करती है, वो अपने कलीग ल्यूक से मिलती है, यानी कि यहाँ पर वो काम किया करती थी। अब वो उससे होटल के मालिक रॉन का अता पता पूछती है, जिससे कि ये साफ हो जाता है कि ये दोनों ही यानी कि क्लेयर और लूक यहाँ पर काम कर रहे थे। अब लूक तभी क्लेयर को एक डरावनी वीडियो दिखाता है जिसको देखकर आप भी डर जाएंगे। क्लेयर के डर के मारे सांस फूलने लगती है, तो वो अपने इनहेलर से खुद को शांत करती है क्योंकि वो एस्थमा की पेशेंट होती है, और लूक से पूछती है कि वो किस कमरे में रुका हुआ है। मतलब होटल इतना खाली है कि यहाँ पर काम करने वाले लोग भी यहीं पर रुकते हैं। उसके बाद भी उस होटल के बहुत सारे कमरे खाली ही बचे हुए थे। तभी हमको पता चलता है कि असल में ये होटल भूतिया है, जिसकी वजह से लोग इस जगह पर आना प्रेफर नहीं करते। लेकिन लूक भाई साहब किसी से भी नहीं डरते। उन्होंने इस होटल में होने वाली हर भूतिया एक्टिविटी को रिकॉर्ड करके अपनी वेबसाइट पर डाला हुआ था। खैर अब क्लेयर को नींद आने लगती है और वो अपना पसंद का कमरा नंबर चूज करती है और वहां पर जाकर आराम करने लगती है। अब यहाँ पर इन दोनों ने ही मिलकर ये डिसाइड किया था कि वो सेवन टू सेवन की शिफ्ट करेंगे, यानी कि फ्रंट डेस्क पे बारह-बारह घंटे की शिफ्ट वो करने वाले थे। अब क्लेयर जब आराम कर कर कुछ ही देर के बाद में फ्रंट डेस्क पर आती है, तब लूक एक गेस्ट को एंटर करवा रहा होता है और वो क्लेयर को देखकर काफी खुश हो जाता है कि अब आराम करने की बारी उसकी थी। अब जैसे ही वो गेस्ट अपने रूम में जाती है तो क्लेयर की आंखें चमक जाती हैं और वो यहाँ पर लूक से पूछते हैं कि आखिर उसको पता भी है कि वो कौन थी। अब ल्यूक यहाँ पर नादान था, उसको कुछ भी नहीं पता होता। फिर क्लेयर उसको बताती है कि वो गेस्ट असल में लियान रीज जोन्स हैं, जो कि उसे एज एन एक्ट्रेस बहुत पसंद थी। क्लेयर ने यहाँ पर लियान की सारी सीरीज और मूवीज भी देखी हुई थी और उसको वो सारी याद भी हैं, लेकिन उसका फैन गर्ल मोमेंट लूक अपने डिसइंटरेस्ट से यहाँ पर तोड़ देता है। अब क्लेयर जब उसका लैपटॉप देखती है तो वो अपनी वेबसाइट पर ही काम कर रहा था और काफी निराश भी था, ये सोचकर कि ये वेबसाइट चलेगी भी या फिर नहीं। अब क्लेयर लूक में और उसके गोस्ट वेबसाइट में पूरा विश्वास दिखाती है और लूक से पूछती है कि क्या उसके पीछे से कोई नया गेस्ट आया था, और लूक यहाँ पर बेमन से उसको बताता है कि एक एंग्री माँ अपने बच्चे के साथ है, जिस पर क्लेयर बोलती है कि हाँ मुझे वो दिखी थी जब वो सोने गई थी, वो बहुत ही खड़ूस थी। तो लूक उसको बताता है कि हाँ वो अपने पति से लड़कर यहाँ पर आई हैं, तभी इतनी क्रैंकी हैं। अब पहले तो क्लेयर यहाँ पर हैरान हो जाती है कि आखिर लूक को गेस्ट के बारे में इतना सब कुछ पता कैसे है।
खैर, अब तभी फ्रंट डेस्क पर लियान का फ़ोन आता है क्योंकि उसके रूम में टॉवल्स नहीं थे। अब क्लेयर यहाँ पर फ़ैन गर्ल की तरह भागकर लियान के रूम में टॉवल्स देने उनको जाती है। खैर, अब जब वो लियान के रूम में जाती है तो वो उनको बताती है कि वो उसकी कितनी बड़ी फ़ैन है। लेकिन लियान उससे उतने अच्छे से बात नहीं करती और अजीब से सवाल पूछकर वो क्लेयर का मॉरल डाउन कर देती है। अब मूड खराब होने की वजह से वो फ्रंट डेस्क पर लूक के पास वापस आ जाती है और वो समझ जाता है कि लियान ने क्लेयर से कुछ गलत कहा है और क्लेयर भी लूक को बताती है कि लियान रीस ने उसे बहुत बुरा फील करवाया। अब मूड ठीक करने के लिए क्लियर साथ वाली दुकान से कॉफ़ी लेने जाती है और वो लड़की इतनी फालतू की बातें करती है कि क्लियर की एनर्जी अपलिफ्ट होने की जगह और ज़्यादा ड्रेन हो जाती है और वो सीधा आकर होटल के फ्रंट डेस्क पर कोलैप्स कर जाती है। अब वो अपने जीवन के अंदर लिए गए हर डिसीज़न के ऊपर क्वेश्चन करने लगती है। तभी वो कुछ कहने लगती है तो लूक कहता है कि बाकी बातें बाद में, अभी वो सोने जा रहा है और क्लियर एक बार फिर से निराश हो जाती है, यानी कि उसके पास अपना मन हल्का करने के लिए कोई भी नहीं था। अब लूक यहाँ पर जाने से पहले क्लियर को बताकर जाता है कि रिकॉर्डर कैसे कनेक्ट करना है। वो रिकॉर्डर बहुत ज़रूरी था क्योंकि होटल में सुपर नेचुरल चीज़ों को लूक और क्लियर उसके कैमरा और वॉइस रिकॉर्डर में कैप्चर करके उसकी स्पूकी साइट पर अपलोड करते थे। अब लूक अपना लैपटॉप क्लियर के हवाले छोड़कर चला जाता है। अब वो कुछ देर साइट को एक्सप्लोर करती है, फिर उसकी आँख लग जाती है और जब वो जागती है तब उसे कोई आवाज़ सुनाई देती है, जिसे रिकॉर्ड करने के लिए वो रिकॉर्डर उठाना तो चाहती थी, लेकिन वो उसको फिक्स करना नहीं आता था। वो आवाज़ को फॉलो करती हुई एक दरवाजे तक पहुँच जाती है और वो उस दरवाजे से झाँक कर देख रही होती है कि तभी पीछे से लूक आ जाता है और वो डर जाती है। वो उसको कहता है कि उसकी नींद खुल गई थी और अब उसको नींद नहीं आ रही तो वो जाकर थोड़ी देर सो जाए। क्लियर इतनी डर जाती है कि उसे सांस लेने में भी तकलीफ़ हो रही थी। खैर, अब यहाँ से मूवी का दूसरा भाग शुरू होता है, जहाँ पर हम मैडलिन के बारे में जान पाते हैं। क्लियर एंग्री गेस्ट के बच्चे को मैडलिन की कहानी सुना रही होती है। वो उसको बताती है कि ये सिक्सटीज की बात है, एक लड़की थी मैडलिन ओमैली और उसकी शादी होने वाली थी, लेकिन उसके फियोन्से ने उसे ऑल्टर पर ही छोड़ दिया। अब मैडलिन यहाँ पर ये गम बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसने अपनी जान ले ली। बदनामी के डर से होटल ओनर्स ने मैडलिन की बॉडी को होटल के बेसमेंट में ही छुपा दिया था और तीन दिन बाद उन्होंने वो बॉडी वहाँ से निकाली। जब ये पूरी बात बाहर आई तो होटल का नाम खराब हो गया। कुछ टाइम के लिए होटल को बंद भी रखा गया था, वो भी इन्वेस्टिगेशन पर्पज के लिए। लेकिन जब होटल को दोबारा ओपन किया गया तो लोगों ने वहाँ पर आने से इसलिए मना कर दिया क्योंकि उनका ये कहना था कि ओनर्स ने जो भी किया वो मॉरली इनकरेक्ट था। तो इस होटल को सिक्सटीज में बॉयकॉट कर दिया गया था। अब होटल ओनर्स ने थक हार कर होटल को बेच दिया। जब इस होटल के अंदर गेस्ट फिर से आने लगे तब सामने आया कि होटल तो हॉन्टेड है और लोगों का मानना है कि मैडलिन आज भी इस होटल में रहती है और अब वो एक नए प्रेमी की तलाश में है। अब एंग्री लेडी क्लेयर को ये कहानी उसके बेटे को सुनाते हुए देख लेती है और बच्चा भी डर कर अपनी माँ के पास भाग जाता है। एंग्री लेडी उसे डांट लगाती है और वहाँ से चली जाती है। अब जैसा कि शुरुआत में दिखाया गया था कि ये होटल आउट ऑफ़ बिज़नेस है तो यहाँ पर इस होटल के बंद होने में दो दिन और बचे थे।
अब क्लेयर यहाँ पर बहुत ही एक्साइटेड होती है ये जानने के लिए कि क्या मैडलिन सच में उसी होटल में रहती है। उसे यहाँ पर कैद होकर कैसा लगता होगा। वो लूक से भी पूछती है कि उसने तो मैडलिन को देखा है ना, जैसे कि लूक ने उसे पहले बताया था। तो क्लेयर उससे पूछती है कि मैडलिन दिखती कैसी है, लेकिन लूक उसे कोई सही जवाब नहीं देता। इसके बाद क्लेयर की क्यूरियोसिटी और बढ़ जाती है। अब लूक आराम करने चला जाता है और क्लेयर फ्रंट डेस्क संभालने के साथ साथ होटल में मैडलिन के भूत को ढूँढने के मिशन पर लग जाती है। कैसे? तो लूक के ईवीपी डिवाइस से। अब होता यह है कि जब भी आसपास कोई स्पिरिट होती है तो ये डिवाइस बीप करने लगता है। अब क्लेयर इस होटल को छोड़ने से पहले मैडलिन के यहाँ पर होने का एक पुख्ता सबूत चाहती थी, यानी कि उसके गोस्ट होने का। अब क्लेयर लॉन्ड्री रूम से शुरू करती है, जहाँ पर उसे कोई अटपटी हरकत सुनाई नहीं देती, ना ही कोई अलग सी आवाज़ सुनाई देती है। फिर वो वहाँ से निकलकर हॉल में चली जाती है, जहाँ पर उसे एक साइड से पियानो बजने की आवाज़ सुनाई देती है, जो उसे वैसे सुनाई नहीं दे रही थी। लेकिन वो जैसे ही ईवीपी हेडफोन पहनती है, उसे वो आवाज़ सुनाई देने लगती है। उस आवाज़ को फॉलो करते हुए क्लेयर होटल के उस सेक्शन में आ जाती है, जहाँ पर पियानो रखा हुआ था। पहले तो कोई भी हरकत नहीं होती, लेकिन वो जैसे ही पियानो के पास जाती है, उसकी एक की प्ले होती है और क्लेयर सर से पांव तक डर जाती है। क्लेयर अब भागती भागती लूक के रूम तक पहुंचकर उसके कमरे का दरवाज़ा पीटने लगती है। वो जब दरवाज़ा खोलता है तो क्लेयर उसको सब कुछ बताती है। ये सब सुनकर लूक को लगता है कि क्लेयर बहाने बना रही है कि उसे और शिफ्ट ना करनी पड़े, लेकिन जैसे ही क्लेयर लूक को बताती है कि उसे डर लग रहा है, वो तभी उसे अंदर आने को कहता है। अब वो कमरे के अंदर जाते जाते रुक जाती है और लूक के कमरे में जाने से मना कर देती है और उससे कहती है कि अब वो ठीक है। अब क्लेयर वहाँ से जाने ही लगती है कि तभी उसे लियान हॉलवे में खड़ी हुई दिखाई देती है, जो कि शोर की शिकायत करती है और क्लेयर को अपने साथ उसके कमरे में आने को बोलती है। क्लेयर उसे सब कुछ बताती है। तब लियान क्लेयर को बोलती है कि अब वो कोई एक्ट्रेस नहीं रही, बल्कि अब वो एक साइकिक बन गई है, यानी कि एक मीडियम। और दुनिया में मौजूद शक्तियों से होने वाली चीजों को पता लगाने के साथ साथ वो लोगों को उनके बारे में जागरूक भी करती है। और वो इस जगह भी वैसी ही एक एक्टिविटी में शामिल होने के लिए आई है, यानी कि वो जानती थी कि ये जगह हॉन्टेड है। अब क्लेयर की बात सुनकर लियान अपना पेंडेंट निकालती है और उसके ज़रिए उस होटल में मौजूद काली शक्तियों से कनेक्शन बनाती है। उस कनेक्शन के दौरान वो क्लेयर को बताती है कि यहाँ पर सिर्फ़ मैडलिन की आत्मा नहीं है, बल्कि दो और लोगों की भी आत्मा है, जो क्लेयर की तरह ज़िंदा रहना चाहते हैं। और ये सब आत्माएँ इस होटल के बेसमेंट में है और क्लेयर को उस जगह से दूर ही रहना चाहिए, अदरवाइज़ उसकी बॉडी पजेस हो सकती है। और तभी क्लेयर को ये याद आता है कि मैडलिन की मौत के बाद उसे होटल ओनर्स ने बेसमेंट में ही बंद कर दिया था और तभी लियान का कनेक्शन उन आत्माओं से टूट जाता है। अब इसके बाद क्लेयर अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है, लेकिन उस कमरे में अजीब हरकतें होने लगती हैं। अब कमरे के अंदर कोई भी नहीं होता, लेकिन क्लेयर को कोई टावल पकड़ाता है और क्लेयर जैसे ही सोकर उठती है तभी एक बहुत डरावनी शक्ल का भूत उसके सामने बैठा होता है। इतना डरावना कि उसे देखकर आप भी डर से कांप जाओगे। अब क्लेयर डर जाती है और भागकर जिस हालत में वो थी वो नीचे लॉबी में आ जाती है, जहाँ पर एंग्री लेडी और उसका बच्चा खड़े हुए थे। उसकी ऐसी हालत को देखकर एंग्री लेडी होटल को छोड़कर अपने पति के पास वापस चली जाती है और फिर शुरू होता है मूवी का तीसरा भाग, यानी कि द लास्ट गेस्ट, यानी कि आखिरी गेस्ट। आज इस होटल के खुले रहने का आखिरी दिन होता है। क्लेयर और लूक फ्रंट डेस्क के पीछे बने कमरे में कुछ बात कर रहे थे जब फ्रंट डेस्क की घंटी बजती है और ऐसा बहुत ही कम होता था।
लूक फ्रंट डेस्क पर आए हुए गेस्ट को अटेंड करने के लिए जाता है और वो आदमी 353 रूम नंबर में रहने की जिद करने लगता है। लेकिन मैडलिन ने उसी फ्लोर पर अपनी जान ली थी तो उस फ्लोर पर कोई नहीं जाता था। लेकिन वो आदमी जब जिद पर अड़ा रहता है तो ये हैंडल करना लूक और क्लेयर के लिए थोड़ा अजीब था। लेकिन क्लेयर ने बड़ी चालाकी से कहा कि ठीक है, रूम तो मिल जाएगा, लेकिन आपको ज़मीन पर सोना पड़ेगा, क्योंकि वो कमरा तो मालिक ने खाली करवा दिया और वो बूढ़ा आदमी ऐसा करने के लिए भी तैयार हो जाता है। उसे तो बस वही कमरा चाहिए था। फिर बाद में पता चलता है कि उस कमरे में उस बूढ़े आदमी ने अपना हनीमून मनाया था और अब जब होटल बंद होने वाला था तो उसने सोचा क्यों ना आखिरी बार उन लम्हों की यादें ताज़ा कर ली जाएँ। क्लेयर सोचती है कि ये कितना क्यूट आदमी है और उसके लिए काफ़ी इमोशनल मोमेंट भी था। लेकिन यहाँ पर इस बेचारी को क्या पता था कि अभी क्या होने वाला है। अब उस डरावने जीव को देखकर क्लेयर डर जाती है और लूक से कहती है कि चाहे तुम सो या फिर नहीं, लेकिन मुझे काफ़ी डर लग रहा है और तुम मेरे साथ ही रहोगे आज फ्रंट डेस्क पर। अब दोनों का ही साथ में जागना था तो दोनों यहाँ पर शराब पीने लगते हैं ताकि दोनों को नींद ना आए और उनका ध्यान भी डाइवर्ट हो जाए। अब शराब के नशे में धुत होकर लूक क्लेयर को बताता है कि वो उसे कितना पसंद करता है, लेकिन मैडम को तो सिर्फ़ भूतनी की पड़ी थी। वो दोनों नशे में डिसाइड करते हैं कि आज होटल का आखिरी दिन है और वो दोनों बेसमेंट में जाकर आज मैडलिन से पूछ लेंगे कि हाँ जी मैडम, आपकी दिक्कत क्या है। यानी कि उनका बेसिक सा फंडा था कि वो जानना चाहते थे कि मैडलिन की स्पिरिट इस पूरे होटल को हॉन्ट क्यों कर रही है। वो बेसमेंट में जाते हैं और एक सबसे भूतिया जगह ढूंढकर अपना डिवाइस सेट करके बैठ जाते हैं। क्लियर मैडलिन की आत्मा को उस डिवाइस के ज़रिए बुलाती है। उससे कहती है कि अगर वो वहाँ पर है तो उनको कोई सिग्नल दे और तभी डिवाइस में हाई वॉल्यूम में एक कान में चुभने वाली आवाज़ सुनाई देने लगती है। वो आवाज़ इतनी ज़्यादा अनबियरेबल होती है कि लूक ने तो हेडफोन लगा कर रखे थे, जिसके अंदर वो आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो उनको तक उतार देता है और तभी क्लेयर उससे बोलती है कि मैडलिन का भूत लूक के पीछे ही है और धीरे धीरे वो लूक के पास आ रही है। जैसा कि आपको याद होगा कि उसको नए आशिक की तलाश थी। अब ये सब सुनकर लूक डर के मारे वहाँ से भागता है और क्लेयर भी उसके पीछे पीछे भागने लगती है। अब बेसमेंट से बाहर आकर वो लूक से कहती है कि वो इतना डर क्यों रहा है और उसने मैडलिन के भूत को तो पहले भी देखा है ना। तब लूक उसको बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो बस अपने आप को बेटर दिखाने के लिए क्लेयर से झूठ बोला करता था और इतना कहकर लूक क्लेयर को उस होटल में अकेला छोड़कर चला जाता है। अब क्लेयर को कुछ भी समझ में नहीं आता कि आखिर क्या किया जाए तो वो भागकर लियान के कमरे में जाती है और उसको सब कुछ बताती है। अब जैसे ही लियान सुनती है कि क्लेयर ने मैडलिन का भूत देखा है तो तभी वो अपना पेंडेंट लेती है और क्लेयर से कहती है कि जहाँ ये सब हुआ मुझे वहाँ पर लेकर चलो। लियान अब उस पेंडेंट का इस्तेमाल करके फिर से स्पिरिट्स के साथ में कॉन्टेक्ट बनाती है, लेकिन कुछ ही देर के बाद में वो पेंडेंट टूट जाता है। इसको देखकर लियान भी डर जाती है और क्लियर से कहती है कि इस जगह पर अब रुकना उसके लिए खतरे से खाली नहीं होगा और उन्हें जल्दी से जल्दी वहाँ से निकलना होगा। लियान और क्लेयर अपना अपना सामान उठाने अपने कमरों में जाते हैं। तभी क्लेयर को रूम नंबर 353 वाले बूढ़े अंकल की याद आती है कि उन्हें भी तो यहाँ से निकालना था। वो भागकर उनके रूम तक जाती है और दरवाज़ा नॉक करती है, लेकिन कोई भी जवाब नहीं आता। वो देखती है कि दरवाज़ा खुला हुआ है और कमरे में अंधेरा है। वो फिर से बूढ़े आदमी को आवाज़ लगाने लगती है, लेकिन तभी उस बूढ़े आदमी के द्वारा लिखा हुआ एक खुदकुशी का खत मिलता है। अब कमरे के वॉशरूम से क्लेयर को रोशनी आती हुई दिखाई देती है तो वो उस बूढ़े आदमी को आवाज़ लगाती हुई वॉशरूम तक जाकर देखती है तो वहाँ पर उस बूढ़े व्यक्ति की लाश पड़ी हुई थी।
अब वो डरती हुई भागकर लॉबी में आ जाती है। वो हाँफ रही होती है और तभी लूक वहाँ पर आ जाता है और क्लियर से माफ़ी माँगता है। लेकिन क्लियर शॉक में होती है और अपनी टूटी सी आवाज़ में वो लूक को बताती है कि 353 के बूढ़े गेस्ट ने यहाँ पर खुद को खत्म कर लिया। अब लूक को किसी भी बात से फ़र्क नहीं पड़ रहा था। वो बस क्लियर को वहाँ से अपने साथ ले जाना चाहता था, लेकिन वो कहती है कि वो लियान को यहाँ पर अकेला छोड़कर नहीं जाएगी। अब लूक क्लियर को लॉबी में ही बैठने के लिए कहता है और खुद ऊपर चला जाता है लियान को लेने के लिए। अब क्लियर पहले तो आराम से लॉबी में बैठी हुई थी, लेकिन तभी उसे कुछ आवाज़ सुनाई देती है। उसको लगता है कि लियान यहीं कहीं पर है और वो उसको बुला रही है। वो उस आवाज़ को फॉलो करते हुए एक बंद दरवाजे को खोलकर उसमें चली जाती है। दरवाजे के दूसरी ओर था बेसमेंट, जहाँ पर बहुत अंधेरा था। और जब तभी वो लियान को ढूंढ रही होती है तो 353 के बूढ़े आदमी का भूत उसके पीछे आ जाता है और उसे वहाँ से धक्का देकर नीचे गिरा देता है। क्लियर को बहुत चोट आती है, लेकिन वो उस जगह से बाहर निकलने का रास्ता ढूँढने लगती है। अब उसे एक दरवाज़ा तो दिखाई देता है, लेकिन वो खुल नहीं रहा था। ऐसे में वो दूसरे दरवाजे या फिर रास्ते की खोज में जब मुड़ कर देखती है तो बेसमेंट में छिपे हुए डरावनी आत्माएँ उसके पीछे खड़ी होती हैं और क्लियर इससे बहुत डर जाती है। अब वो उस जगह से भी हिल नहीं सकती थी। अब उसे दरवाज़ा दिख तो रहा होता है, लेकिन वो यहाँ से बाहर नहीं जा सकती थी। क्लियर तभी देखती है कि वो सारी आत्माएँ उसी की तरफ़ आ रही हैं। अब वो डर कर ज़ोर ज़ोर से मदद की गुहार लगाते हुए उस दरवाजे को पीटने लगती है। अब क्लियर को भी नहीं पता था कि अगर ये दरवाज़ा खुलता भी है तो वो कहाँ तक जाता है, लेकिन बस वो कुछ भी करके उस जगह से बाहर निकलना चाहती थी। और यहाँ पर क्लियर हेल्प हेल्प चिल्लाती है और दूसरी तरफ़ सारी आत्माएँ उस पर अटैक कर देती हैं। अब अगले सीन में पता चलता है कि क्लियर की लाश होटल के बेसमेंट से मिली है और उसकी बॉडी बहुत ही बुरी हालत में थी। लूक पुलिस ऑफिसर को बताता है कि क्लियर मदद के लिए गुहार लगा रही थी और वो सुन रहा था, लेकिन वो इतना कमज़ोर है कि दरवाज़ा ही नहीं खोल पा रहा था, जिससे कि वो क्लियर तक पहुँच ही नहीं पाया। अब ये सुनकर पुलिस ऑफिसर लूक से ये कहते हैं कि वो लियान को बुलाए ताकि वो उनसे कुछ सवाल कर सके क्लियर और 353 रूम वाले बूढ़े गेस्ट की मौत के सिलसिले में। लूक जब लियान को ढूँढने के लिए होटल में जाता है तो वो देखता है कि लियान क्लियर के कमरे में ही खड़ी हुई थी। तब लूक लियान से कहता है कि तुम्हें तो भविष्य दिख जाता है ना, मतलब तुम्हें पता था कि ये सब होने वाला है, तो तुमने कुछ किया क्यों नहीं? और लूक के सवाल के जवाब में लियान बस इतना ही कहती है कि कोई कुछ नहीं कर सकता था और वो दोनों पुलिस के साथ होटल से दूर चले जाते हैं। लेकिन आखिरी सीन में हम देखते हैं कि क्लियर का रूम तो खाली होता है, लेकिन वहाँ पर किसी के बैठे होने की परछाई दिखाई देती है और तभी अचानक से ही दरवाज़ा बहुत ज़ोर से बंद हो जाता है और बूम। इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी the inn keepers movie की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मूवी पसंद आई होगी और मैं जानता हूँ कि यहाँ पर आपको कंफ्यूजन हो रही होगी। तो पहला एक्सप्लेनेशन तो ये बनता है कि होटल के अंदर वाकई में मैडलिन के साथ साथ और भी दो भूत प्रेत थे, जिसके चलते यहाँ पर क्लेयर को बहुत ही दिक्कत हुई और उसकी जान चली गई।
दूसरी थियोरी या फिर दूसरी एक्सप्लेनेशन ये कहती है कि वहाँ पर तीन भूत थे, जिनमें से एक मैडलिन थी, एक वो ओल्ड मैन का भूत था और एक क्लेयर खुद थी। जी हाँ, लियान ने क्लेयर को क्लियरली कहा था कि उसने तीन स्पिरिट्स को यहाँ पर महसूस किया है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर वो फ्यूचर देख सकती थी। इनफैक्ट उसने क्लेयर को वार्न भी किया था कि वो यहाँ पर बेसमेंट के अंदर ना जाए, तो शायद से वो पहले से ही जानती थी कि यहाँ पर उसकी जान को खतरा है। इसलिए तो एंड में यहाँ पर लूक ने उससे कहा था कि अगर उसको सब कुछ पता था तो उसने कुछ रोका क्यों नहीं। तो यहाँ पर वो ये बोलती है कि वो ये सब रोक नहीं सकती, खाली वार्न कर सकती है। यानी कि यहाँ पर कोई वैसा भूत प्रेत नहीं था, लेकिन एंड में आते आते क्लेयर वो भूत खुद बन जाएगी जिससे वो सबको यहाँ पर बचाना चाहती थी या फिर वो जिस चीज को प्रूव करना चाहती थी, और एंड में वो खुद ही एक सबूत बनकर रह गई। अब बात करते हैं तीसरी थियोरी के बारे में, तो वो ये कहती है कि यहाँ पर कोई भूत प्रेत था ही नहीं। जी हाँ, सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर ये जो एक्ट्रेस थी वो बूढ़ी हो चुकी थी, तो उसको यहाँ पर कोई ना कोई करियर वगैरह चाहिए था, जिसके चलते उसने ये सारी चीजें झूठ बोली थी। अब वो अलग बात है कि वो सच हो गई, जो कि एक कोइंसिडेंस था। और क्लेयर यहाँ पर एस्थमा पेशेंट भी थी, जिसके चलते जब वो बेसमेंट के अंदर गई तो उसको काफी डर लग रहा था, काफी क्लॉस्ट्रोफोबिक फील हो रहा था, जिसके चलते उसका जो इनहेलर था वो भी वहां पर गिर गया था और टाइम पर प्रॉपर सांस ना आने की वजह से उसकी मौत हो गई। अब आप सोचेंगे कि बूढ़े व्यक्ति ने यहाँ पर खुद को खत्म क्यों कर लिया, तो देखो यहाँ पर उसके पास जिंदगी जीने का कोई मकसद नहीं बचा था। वो यहाँ पर आया ही इसलिए था ताकि उसको अब फिर से अकेला ना रहना पड़े और वो अपनी वाइफ के साथ हमेशा रहेगा, एटलीस्ट ये उसका मानना था। बात रही मैडलिन की, तो उसको तो पहले ही मारकर बेसमेंट में रख दिया गया था, जिसके बाद में उसकी लाश को तीन दिन बाद निकाला गया। और सारी चीजें यहाँ पर क्लेयर के माइंड में चल रही थी। यहाँ पर उसको बहुत ज्यादा डर लग रहा था क्योंकि हर किसी ने उसको डरा दिया था कि यहाँ पर भूत प्रेत हैं। और सबसे बड़ी बात कि लूक ने यहाँ पर क्लेयर से झूठ बोला था कि उसने यहाँ पर भूत प्रेत देखे हैं, जबकि असल में ऐसा कुछ भी नहीं था। तो यहाँ पर थ्रू आउट the movie जो भूत प्रेत दिखते हैं वो किसी और को नहीं बल्कि वो क्लेयर को ही दिख रहे थे। तो माइट भी ये सारी चीजें समअप हो गई थी और उसके माइंड में ऐसा चल रहा था, जिसके चलते एंड में आकर बेसमेंट के अंदर वो क्लॉस्ट्रोफोबिक हो गई, उसका एस्थमा पंप जो था वो खो गया, जिसके चलते उसकी मौत हो गई। बाकी आप लोग मुझे बताना कि यहाँ पर आपको कौन सी थियरी सही लगती है। और बात करें इस मूवी के डायरेक्टर के बारे में, तो उन्होंने भी यही कहा था कि आपको जो मानना है आप मान सकते हो, क्योंकि एंडिंग इसकी काफी एम्बिगुअस है। अगर आप साइंस की तरफ हो तो यहाँ पर आप क्लेयर को एस्थमा पेशेंट मानकर वो वाली चीज मान सकते हो, लेकिन अगर आप सुपर नेचुरल चीजों में बिलीव करते हो तो आप यहाँ पर मान सकते हैं कि ये होटल वाकई में हॉन्टेड था। तो आप लोग मुझे बताना कि आपको यहाँ पर कौन सी थियरी बिल्कुल सही लगती है, कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।